हमें लगता है कि हमारे जीवन में कई दिक्कतें, तकलीफें, परेशानियां हैं और शायद भगवान ने सिर्फ हमारे जीवन में ही ये सारी परेशानियां दी है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे विवाह समारोह में लेके जा रहे हैं जहां पहुंचने के बाद शायद आपको आपकी परेशानियां छोटी लगेगी और निश्चित ही ये विवाह आप में आत्मविश्वास भर देगा। क्या है इस विवाह की कहानी, आइए देखते हैं। शादी एक पवित्र बंधन है और इसी बंधन में बनने जा रहे थे आयुष्मती रूपाली और आयुष्मान श्रीकांत। तेजराम बड़गे की लड़की रूपाली जन्म के साथ ही पोलियो के कारण एक पैर से अपंग थी। भले ही बेटी अपंग थी, लेकिन पिता ने उसे कभी भी अपंग नहीं माना। उसकी इच्छाओं और आकांक्षाओं की पूर्ति के साथ साथ उसकी इच्छा शक्ति और आत्मविश्वास को मजबूत किया। रूपाली के पिता ने कभी भी उसकी शादी की परवाह नहीं की या यह भी नहीं सोचा कि वह उसके लिए एक बोझ थी। वो उसकी सभी इच्छाओं की पूर्ति के लिए प्रयास करते रहे। रूपाली की मां पुष्पा ने हथेली पर फोड़े की तरह रूपाली का पालन पोषण किया। भाई सचिन ने भी उसे इतना प्यार दिया कि कभी महसूस ही नहीं होने दिया कि वो विकलांग है। जितनी अच्छे तरीके से रूपाली के पिता ने उसे रखा, उतना ही अच्छा उसका दूल्हा श्रीकांत था। श्रीकांत गेडाम को जन्म होने के एक साल बाद पोलियो हो गया। दसवीं कक्षा तक की शिक्षा पूरी करने के बाद उसे nagpur नगर निगम में नौकरी मिल गई। वह आशीनगर अंचल में कर विभाग में कार्यरत है। दोनों पैरों से अपंग श्रीकांत के चेहरे पर आत्मविश्वास चमक रहा था। दुल्हा दुल्हन दोनों के चेहरे पर खुशी छाई थी। वहीं इससे दोनों परिवारों के चेहरे पर खुशी का ठिकाना नहीं रहा। भगवान गौतम बुद्ध और डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर दोनों परिणय सूत्र में बंधे। विवाह बंधन में बंधने के बाद उन्होंने एक दूसरे का ख्याल रखने का संकल्प लिया। विकलांगता को दूर रख उन्होंने एक साथ जीवन जीने का संकल्प लिया। उनका ये संकल्प समाज के लिए एक नई दिशा और प्रेरणा है। कहते हैं कि जीवन में कई परेशानियां क्यों ना आ जाए, पर अगर आप में आत्मविश्वास और आप सकारात्मक हो तो आप हर कठिनाई को पार कर सकते हैं। हम कई दफा सोचते हैं कि सिर्फ हमारे जीवन में ही परेशानियां क्यों, हम छोटी-छोटी चीजों से परेशान होकर अपना आत्मविश्वास खो देते हैं। लेकिन रूपाली और श्रीकांत ये चीज़ साबित करते हैं कि अगर खुद पर विश्वास हो और दिल जुनून से भरा हो तो हम कोई भी चीज़ आसानी से कर सकते हैं। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ दिशा हटवार, INBCN NEWS nagpur।